क्या आप भूरे भालू के बारे में जानना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। कृपया वीडियो देखने से पहले मेरी दुनिया को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भूरा भालू, जिसे वैज्ञानिक रूप से उर्सस आर्कटोस के नाम से जाना जाता है, उर्सिडे परिवार से संबंधित एक बड़ा स्तनपायी है। यह दुनिया में सबसे व्यापक रूप से वितरित भालू प्रजातियों में से एक है और उत्तरी अमेरिका, यूरोप और एशिया में विभिन्न आवासों में पाया जा सकता है। भूरे भालू अपने प्रभावशाली आकार, ताकत और विशिष्ट उपस्थिति के लिए जाने जाते हैं, जो उनकी भौगोलिक स्थिति के आधार पर काफी भिन्न हो सकते हैं। भूरे भालू विभिन्न आकारों का प्रदर्शन करते हैं, विभिन्न क्षेत्रों में व्यक्तियों का वजन और आकार अलग-अलग होता है। औसतन वयस्क पुरुषों का वजन 400 से 1000 किलोग्राम 880 से 2200 पाउंड के बीच हो सकता है, जबकि वयस्क महिलाओं का वजन आमतौर पर 150 से 400 किलोग्राम 330 से 880 पाउंड के बीच होता है। कंधे पर उनकी ऊंचाई लगभग 2 से 3.5 फीट तक हो सकती है और सिर से पूंछ तक उनकी लंबाई लगभग 5 से 8 फीट तक होती है। भूरे भालू की उल्लेखनीय विशेषताओं में से एक उनका कोट है, जो विभिन्न प्रकार के रंगों में आ सकता है, जिसमें भूरा, दालचीनी, गोरा और यहाँ तक कि काला भी शामिल है। फर की मोटाई और लंबाई भी मौसम के साथ बदलती रहती है। ठंड के महीनों में इंसुलेशन प्रदान करने के लिए मोटी हो जाती है। भूरे भालू अत्यधिक अनुकूलनीय होते हैं और जंगलों, टुंड्रा, पहाड़ों और यहाँ तक कि तटीय क्षेत्रों सहित कई पारिस्थितिक तंत्रों में निवास कर सकते हैं। उनका व्यापक वितरण है, विभिन्न उपप्रजातियां दुनिया के विभिन्न हिस्सों में व्याप्त हैं। उदाहरण के लिए उत्तरी अमेरिकी भूरा भालू, जिसे आमतौर पर ग्रिजली भालू के रूप में जाना जाता है, उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है, जबकि यूरेशियन भूरा भालू यूरोप और एशिया में पाया जाता है। भूरे भालू सर्वाहारी जानवर हैं, जिसका अर्थ है कि उनका आहार विविध है, जिसमें पौधे पदार्थ और पशु प्रोटीन दोनों शामिल हैं। वे अवसरवादी भक्षक हैं और जामुन, मेवे, घास, कीड़े, मछली, छोटे स्तनधारी और यहाँ तक कि हिरण और एक जैसे बड़े शिकार का भी सेवन कर सकते हैं।
सैल्मन स्पॉनिंग सीजन के दौरान तटीय भूरे भालू इस प्रचुर भोजन स्रोत पर दावत के लिए इकट्ठा होने के लिए जाने जाते हैं। ये भालू अपने एकांत स्वभाव के लिए जाने जाते हैं। वयस्क आमतौर पर प्रजनन के मौसम के बाहर एकांत जीवन पसंद करते हैं। हालांकि वे पूरी तरह से असामाजिक नहीं हैं और अन्य भालुओं की उपस्थिति को बर्दाश्त कर सकते हैं, खासकर पर्याप्त खाद्य संसाधनों वाले क्षेत्रों में। भूरे भालू अपनी तेज गंध की भावना के लिए भी जाने जाते हैं, जिसका उपयोग वे लंबी दूरी से भोजन का पता लगाने के लिए करते हैं। भूरे भालू को निवास स्थान के नुकसान, मानव वन्य जीव संघर्ष और अवैध शिकार के कारण विभिन्न संरक्षण चुनौतियों का सामना करना पड़ा है। कई आबादी को खतरा या असुरक्षित माना जाता है और उनका अस्तित्व प्रभावी संरक्षण प्रयासों और आवास संरक्षण पर निर्भर करता है। संरक्षण रणनीतियों में अक्सर मानव भालू की बातचीत का प्रबंधन, प्रमुख आवासों को संरक्षित करना और इन राजसी प्राणियों के दीर्घकालिक अस्तित्व को सुनिश्चित करने के लिए शिकार को विनियमित करना शामिल होता है। कई संस्कृतियों में भूरे भालू महत्वपूर्ण प्रतीकात्मक महत्व रखते हैं, जो शक्ति, ज्ञान और जंगल से संबंध का प्रतिनिधित्व करते हैं। हालांकि वे विस्मयकारी और शक्तिशाली हो सकते हैं, वे शीर्ष शिकारियों और बीज फैलाने वालों के रूप में अपने पारिस्थितिक तंत्र के स्वास्थ्य को बनाए रखने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जिससे उनका संरक्षण पारिस्थितिक महत्व का विषय बन जाता है।